Good morning sir.
Good morning good morning good morning.
Good morning sir.
अभी तो समय चार या साढ़े चार हो रहे होंगे मुश्किल से, और तुम लोग गुड मॉर्निंग कह रहे हो।
हम आपसे पहली बार मिले हैं ना तो पहली बार किसी से मिला जाता है तो गुड मॉर्निंग कहा जाता है। हमारे सर भी बताए हैं और हम एक जगह किताब में भी पढ़े हैं।
क्या बात कर रहे हो यार, सच में?
जी।
समय कोई भी हो,
हाँ दोपहर शाम कोई भी समय हो रात।
पहली बार मिलने पर गुड मॉर्निंग कहा जाता है।
जी।
ये इलॉजिकल बात है यार, ये तर्कपूर्ण है ही नहीं। तर्कपूर्ण क्यों नहीं है ये समझो। जितने भी राइटर्स हैं उन लोगों ने तीन अभिवादन बनाए हैं। गुड मॉर्निंग बनाया है उन लोगों ने, गुड आफ्टरनून बनाया है, गुड इवनिंग बनाया है। एक और चीज़ उन लोगों ने बनाई है जो बहुत रेयर है, गुड नून। हम कह सकते हैं कि चार ग्रीटिंग्स हैं, है ना। जैसे ही रात के बारह बजते हैं, बारह बजकर एक मिनट होता है, वहाँ से गुड मॉर्निंग शुरू होता है दोपहर के बारह बजे तक। फिर बारह बजे से शुरू होता है दो ढाई घंटे के लिए गुड नून, उसके बाद शुरू होता है फिर गुड आफ्टरनून, और गुड आफ्टरनून के बाद शुरू होता है सूर्यास्त के बाद से गुड इवनिंग। तो इसमें लॉजिक है कि चलो एक समय है, समय का निर्धारण किया गया है। अगर हम पहली बार किसी से मिले, वो दोपहर हो, शाम हो या रात हो, तो हम गुड मॉर्निंग बोलें, तो फिर बाकी के जो अभिवादन हैं उनका क्या? उनमें तो जंग लग जाएगा, उनमें तो वो कहते हैं ना मूर्छा लग जाएगा। तो बाकी वो सब बनाए क्यों गए? खुद के दिमाग से एक बार सोचो कि वो क्यों बनाए गए, आखिर ये बात क्यों कही गई कि इतना से इतना गुड मॉर्निंग, इतना से इतना गुड नून, इतना से इतना गुड आफ्टरनून, इतना से इतना गुड इवनिंग, आखिर ये बनाया क्यों गया? लॉजिक इसमें है। लॉजिक तो उसमें है नहीं कि पहली बार किसी से मिले और गुड मॉर्निंग कह दें। अरे भैया, तो फिर किसके पास इतनी फुर्सत है कि कोई किसी से दो बार, तीन बार, चार बार जाकर मिले और अलग-अलग ग्रीटिंग करे, अलग-अलग अभिवादन करे? नहीं ना, 95% लोग किसी से भी एक ही बार मिल पाते हैं। और तुम लोग मेरे स्टूडेंट्स हो, मेरे स्कूल में पढ़ते हो, तो कहीं ना कहीं तुम लोग मेरे से एक ही बार मिलोगे ना, या 25 बार है ना आते जाते रहोगे, शाम में आ जाओगे, रात में आ जाओगे, सुबह में आ जाओगे, नहीं ना, एक ही बार मिलोगे और बार बार तो मिलने वाले हो नहीं।
जी। नहीं।
इसलिए ये लॉजिक सही है ही नहीं, इसमें थोड़ा सा भी लॉजिक नहीं है कि पहली बार मिले और गुड मॉर्निंग कहें। मैंने भी बहुत लोगों को कहते हुए सुना है और बहुत लोगों को बोलते हुए सुना है, और मैंने जब पूछा तो उन लोगों ने बताया कि पहली बार मिलने पर ना गुड मॉर्निंग कहा जाता है। मैंने बोला कि ये गलत बात है, दिस इज़ नॉट ट्रू, बिल्कुल गलत बात है ये, क्योंकि लॉजिक नहीं है। और कोई भी चीज़ पे हम विश्वास करें ना तो लॉजिक के साथ करें, तर्क के साथ करें, खुद भी सोच कर देखें कि ये किस हद तक सही हो सकता है, क्या सच में ऐसा हो सकता है। तो हम बहुत थिंकिंग करेंगे, बहुत विचार करेंगे, तो हम पाएंगे कि नहीं यार, इसमें तो कोई लॉजिक ही नहीं है। अगर ऐसा होता तो बाकी के अभिवादन नहीं बनाने जाने चाहिए थे, बाकी के अभिवादन नहीं बनने चाहिए थे, लेकिन हमारे समय के साथ सब कुछ तो बना ही है ना। ठीक है, तो इन बातों पे मैं विश्वास नहीं करता और मैं यही कहूँगा कि तुम लोग भी विश्वास इन बातों पे ना करो।
ठीक है
ओके,
ठीक
ठीक है
ठीक है, तो आगे से समय के अकॉर्डिंग अपना अभिवादन करना है, गुड मॉर्निंग बोलना है या गुड नून बोलना है या गुड आफ्टरनून बोलना है या गुड इवनिंग बोलना है। चलो ठीक है,
ठीक है।
ठीक है।
Okay bye.
बाय।
बाय।